Hello guys, welcome to my channel GT lectures. तो गाइस कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो गाइस इससे पहले वाली वीडियो में हमने क्लास 11th physics का गुरुत्वाकर्षण वाला चैप्टर जो है कंप्लीट कर लिया है। आज हमारा अध्याय 9 है यानी लेसन 9 है, जिसमें हमारे पास चैप्टर है ठोसों के यांत्रिक गुण। ठीक है, तो हम इस, आज इस चैप्टर के कुछ टॉपिक को कवर करेंगे, तो आप वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। अगर अच्छी लगती है तो एक लाइक कर देना, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर के साथ शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑल पे सेट करना ताकि आपको टाइम पर नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए बिन देरी के आज का टॉपिक स्टार्ट कर लेते हैं। आज का टॉपिक है क्या? फर्स्ट टॉपिक हमारे पास है विरूपक बल। ठीक है, विरूपक बल किसे कहते हैं? जब हम किसी वस्तु पर क्या करते हैं, बाह्य बल लगाते हैं, ठीक है, तो उस वस्तु की स्थिति आकार में जो है परिवर्तन हो जाता है, वही हमारे पास क्या कहलाता है, विरूपक बल। अब आप हम अगर इसको एग्जाम्पल से समझना चाहें, मान लेते हैं ये हमारे पास क्या है, हम यहाँ पर से दो चित्र बनाएंगे। मान लेते हैं ये स्प्रिंग कुछ इस तरीके की थी, आपने स्प्रिंग देखी होगी, पेन वगैरह में भी आती है और साइकिल वगैरह के स्प्रिंग में भी आती है, साइकिल वगैरह की में भी आती है ये स्प्रिंग। ठीक है, तो देखिए इस तरीके की मान लेते हैं स्प्रिंग है। हमने क्या करा, एक बल इसको नीचे की तरफ खींचा और एक तरफ से हमने क्या करा, इस बल को ऊपर की तरफ खींचा। यानी हम इसमें क्या कर रहे हैं, दोनों तरीके से जो है फोर्स लगा रहे हैं, एक तरफ से ऊपर से और एक तरीके से नीचे से। जैसे मान लीजिए ये हमारे पास पेन है, तो अब इसमें इस तरीके से जो जोर लगा रहे हैं, ऐसे हम इस इसको जो है खींच रहे हैं दोनों साइड से, तो उसी तरीके से हम क्या कर रहे हैं, स्प्रिंग पे भी यही चीज़ कर रहे हैं। तो इसकी स्प्रिंग के आकार में क्या हो जा रहा है, परिवर्तन। यानी स्प्रिंग की जो साइज़ था वो अब इस तरीके का हो गया है। ठीक है, यानी पहले स्प्रिंग इतनी थी, हमने जब दोनों तरफ साइड से इसमें बल लगाया ना, तो इसके आकार में परिवर्तन हो गया और आकार में, और इसको हम देख रहे थे, हमने इसका जब आकार पहले देखा था तो कुछ इस तरीके का था और अब आकार कुछ इस तरीके का हो गया। यानी आकार और स्थिति में परिवर्तन होना, पहले हमें कुछ और तरीके का दिख रहा था और अब जो है दोनों में काफ़ी अंतर लग रहा है। तो यही हमारे पास क्या कहलाता है, विरूपक बल। तो हम अब इसकी क्या लिख लेते हैं, डेफिनेशन लिख लेते हैं कि विरूपक बल किसे कहते हैं। ठीक है, तो देखिए डेफिनेशन है, जब किसी वस्तु पर बाह्य बल लगाया जाता है तो उस वस्तु की आकार व स्थिति में परिवर्तन ही क्या कहलाता है, विरूपक बल कहलाता है। ये मैंने आपको चित्र से समझा दिया है, I hope आपको क्लियर हो गया होगा। हम एक एग्जाम्पल तो हमने इसका ये ले लिया, एग्जाम्पल हम कर लेते हैं इसको फर्स्ट। सेकंड एग्जाम्पल अगर हम इसका देखना चाहें, आप रबड़ बैंड का उदाहरण ले सकते हैं। ठीक है, ये कुछ इस तरीके की रबड़ बैंड है, मान लेते हैं जो लड़कियां अपने सर में लगाती हैं वो रबड़ बैंड है। ठीक है, अब आपने क्या करा, इधर से भी इधर से भी हमने इसको क्या करा, खींचना चालू करा, यानी दोनों साइड से हमने इसको जो है फोर्स लगाया, तो ये कुछ इस तरीके का हो जाएगा बड़ा।
ठीक है, आपने ये चीज़ें ट्राई करी होंगी या हम डेली यूज़ में इन चीज़ों को ट्राई करते हैं तो आपको जो है अच्छे से इनके एग्जाम्पल जो है समझ में आ रहे होंगे कि जब हम किसी वस्तु पर जो है बल लगाते हैं दोनों तरीके से तो उस इसकी स्थिति अथवा आकार में क्या हो जाता है, परिवर्तन हो जाता है। तो वही हमारे पास क्या कहलाता है, विरूपक बल। ठीक है, तो यही हमने यहाँ पर से समझा। पहला एग्जाम्पल हमने ले लिया स्प्रिंग का, दूसरा हमने किसका ले लिया, रबड़ बैंड का। तो ये हमारे पास इसके एग्जाम्पल आ गए। अगर यहाँ पर से हमें लिखने को आया एग्जाम्पल तो यहाँ पर से हम इसमें लिख सकते हैं एग्जाम्पल स्प्रिंग और क्या, रबड़ पर बल। ठीक है, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, विरूपक बल के उदाहरण में आ जाएगा कि स्प्रिंग तथा रबड़ पर क्या लगाया हमने, बल लगाया, तो उसके आकार तथा स्थिति में क्या हो जाएगा, परिवर्तन। ठीक है, तो देखिए नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास क्या है, पूर्ण प्रत्यास्थ अथवा सुघट्य वस्तुएं। ठीक है, तो हम इसको लिख लेते हैं क्या कि पूर्ण प्रत्यास्थ अथवा सुघट्य वस्तुएं आखिर है क्या। तो देखिए पूर्ण प्रत्यास्थ अथवा सुघट्य वस्तुएं, सुघट्य वस्तुएं। ठीक है, तो ये हो गया हमारे पास टॉपिक। सबसे पहले बात आती है पूर्ण प्रत्यास्थ वस्तुएं होती क्या हैं। ठीक है, सबसे पहले हम समझेंगे पूर्ण प्रत्यास्थ को, उसके बाद हम किसको समझेंगे, सुघट्य वस्तुओं को। हेडिंग डल गई है। पूर्ण प्रत्यास्थ वे वस्तुएं होती हैं जब हम किसी वस्तु पर बल लगाते हैं। ठीक है, जब हम किसी वस्तु पर बल लगाते हैं तो उसकी स्थिति में क्या होता है, परिवर्तन होता है। वही परिवर्तन क्या कहलाता है, विरूपक बल कहलाता है। तो वही चीज़ इस डेफिनेशन में भी है कि यदि किसी वस्तु पर हम विरूपक बल को लगाते हैं, ठीक है, लगाने के बाद जब उस वस्तु पर से वो बल हटाते हैं तो वो अपनी पूर्ण अवस्था को पूर्णतः प्राप्त कर लेती है, यानी जो अपनी उसकी प्रारंभिक अवस्था थी वह उसको क्या कर लेती है, प्राप्त कर लेती है। तो वही हमारे पास क्या कहलाती है, पूर्ण प्रत्यास्थ वस्तुएं। अब मैं आपको समझाती हूँ किस तरीके से। दोनों उदाहरण हमारे पास ये दिए हुए हैं, हम इन्हीं के एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। ठीक है, ये स्प्रिंग हमारे पास कुछ स्प्रिंगें ऐसी आती हैं जो बिल्कुल क्या होती हैं, टाइट यानी कठोर टाइप की होती हैं, जो अपनी स्थिति में हम उन्हें खींचते हैं लेकिन वो अपनी प्रारंभिक स्थिति में क्या आ जाती हैं, पुनः आ जाती हैं। लेकिन कुछ कुछ स्प्रिंगें ऐसी होती हैं जो प्रारंभिक अवस्था में नहीं आ पाती हैं। ठीक है, तो जो अपनी प्रारंभिक अवस्था को पूर्णतः प्राप्त कर लेती है वो हमारे पास क्या कहलाती है, पूर्ण प्रत्यास्थ वस्तुएं। जैसे कि मान लेते हैं ये ढीली ढाली स्प्रिंग है और हमने क्या करा, इसको खींचा तो हमने इसके आकार में परिवर्तन करा तो ये ऐसी हो गई। लेकिन कुछ समय बाद, ठीक है, ये हमारे पास प्रथम स्थिति थी इसकी, ये इसकी द्वितीय स्थिति है। जब हम इस, हमने क्या करा है, दोनों तरफ इसके बल लगा रखा है, यानी प्रारंभिक स्थिति में तो ये ऐसी थी, द्वितीय स्थिति में क्या करा हमने, ऊपर से भी नीचे से भी इसमें क्या लगाया, बल लगाया। तो लेकिन थर्ड स्थिति में क्या हुआ, ये अपनी प्रारंभिक अवस्था में जो है दोबारा आ गई। ठीक है, प्रारंभिक अवस्था में ये अपनी दोबारा आ गई, यानी क्या हुआ कि इसकी स्थिति में हमने भले ही बल लगाया, यानी इसमें हमने बल लगाया, लेकिन उसने अपनी पूर्ण पूर्णतः प्रारंभिक जो अवस्था थी उसको क्या कर लिया, प्राप्त कर लिया। तो वही हमारे पास चीज़ क्या हो जाती है, पूर्ण प्रत्यास्थ वस्तुएं हो जाती हैं। ठीक है, यानी अपनी बल लगाने पर भी, अपनी बल लगाकर बल हटाने पर भी अपनी पुनः स्थिति को जो है प्राप्त कर लेती है, वही हमारे पास कहलाती है पूर्ण प्रत्यास्थ वस्तुएं कहलाती हैं। तो अब हम लिख लेते हैं इसकी डेफिनेशन कि पूर्ण प्रत्यास्थ वस्तुएं क्या होती हैं। तो देखिए इसकी डेफिनेशन क्या है कि वे वस्तुएं जो एक बार विरूपक बल के लगा लेने के बाद बल को हटाने पर भी पुनः अपनी प्रारंभिक प्रावस्था, यानी कि हमारे पास प्रारंभिक प्रावस्था ये थी, हमने दोनों ओर बल लगाया लेकिन बल को हटा दिया, उसके बाद हमने थर्ड उसमें क्या करा कंडीशन में कि हमने बल को हटा लिया तो वह अपनी कौन सी अवस्था में आ गई, प्रारंभिक अवस्था में आ गई। तो वही हमारे पास क्या कहलाती है, पूर्ण प्रत्यास्थ वस्तुएं, यानी पूर्ण तरीके से क्या हो जाए, अपनी प्रारंभिक अवस्था में आ जाए। तो इसके एग्जाम्पल में हम क्या लिख सकते हैं, स्प्रिंग, ठीक है, रबड़, और हम क्या लिख सकते हैं, इत्यादि। ठीक है, रबड़ और डोरी लिख सकते हैं। ठीक है, जिन जो टाइट डोरी होती है हम उनको खींचते हैं तो वापस अपनी प्रारंभिक अवस्था में आ जाती हैं। और कुछ प्लास्टिक की चीज़ें इस तरीके की होती हैं, हम उन्हें खींचते हैं लेकिन वो खिंच जाती हैं, लेकिन वापस से अपनी प्रारंभिक अवस्था में आ जाती हैं, वह हमारे पास क्या कहलाती है, पूर्ण प्रत्यास्थ वस्तुएं। तो ये हो गए उसके एग्जाम्पल और ये हो गई उसकी क्या डेफिनेशन। तो अब देखिए दूसरी हमारे पास टॉपिक क्या है, सुघट्य वस्तुएं। ठीक है, सुघट्य वस्तुएं क्या होती हैं, जो हम मान लेते हैं किसी चीज़ पर बल लगा रहे हैं लेकिन वह अपनी प्रारंभिक अवस्था को जो है प्राप्त नहीं कर पाती हैं। ठीक है, तो वही हमारे पास क्या कहलाती हैं, सुघट्य वस्तुएं। एक इसका हम जो है एग्जाम्पल ले लेते हैं, मान लेते हैं हमारे पास क्या है, एक मोम है। फर्स्ट कंडीशन है मोम, मोम को हमने क्या करा, गर्म, मोम को क्या करा हमने, गर्म, वो किस में बदल गई, लिक्विड में बदल गई। ठीक है, वो मोम जो है लिक्विड में बदल गया। तो उसके बाद क्या हुआ, अब आपको वो वापस क्या सॉलिड में आ सकता है, नहीं। ठीक है, सॉलिड में वो नहीं आ सकता। मोम था, सॉलिड था, मोम क्या होगा, सॉलिड होगा क्योंकि ठोस अवस्था में है। हमने उसको गर्म करा, क्या वो वो लिक्विड में आया, लेकिन उसके बाद क्या वो सॉलिड में आ सकता है, नहीं। तो ये चीज़ क्या हो जाएगी, नहीं। तो यहाँ पर से हमें क्या पता चलता है कि यह अपनी वापस से प्रारंभिक अवस्था को प्राप्त नहीं कर पा रहा है। ठीक है, सेकंड एग्जाम्पल ले लेते हैं, एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट। सेकंड अगर हम लें, ये आपके पास क्या है, कुछ मिट्टी है, ये हमने मान लिया मिट्टी है, आपने इसमें क्या डाला, वाटर, इसमें आपने क्या डाला, वाटर। ठीक है, ये कौन सी मिट्टी ली हमने, गीली मिट्टी। कौन सी मिट्टी, गीली मिट्टी। हमने इसको लिया और इसमें काफ़ी सारा पानी डाल दिया। ठीक है, काफ़ी सारा। तो क्या हमने अगर गीली मिट्टी जो एकदम दलदली टाइप होती है, जिसको हम क्या कहते हैं, जिसमें हमारा पैर जो जाने पर सीधे अंदर धंस जाता है, दलदली मिट्टी आपने देखी होगी कई जगह पर मिल जाती है। ठीक है, जहाँ पर से क्या है दलदलापन उस मिट्टी में आ जाता है, वही मिट्टी यहाँ पर से है, उसमें पानी जाने से वो क्या हो गई, एकदम गीली गीली हो गई, यहाँ पे पानी के कण। उसके बाद क्या होता है, क्या वो वापस से सॉलिड में आ सकती है, यानी मिट्टी जिस तरीके से पहली होती है सॉलिड ही कहेंगे उस स्टेट को, क्योंकि वहाँ पर से पानी नहीं होता, एकदम खुरदुरी सी होती है। क्या वो अपनी प्रारंभिक स्थिति को प्राप्त कर लेगी? नहीं कर पाएगी। क्यों? क्योंकि वह दलदली मिट्टी है, वो ऐसी ही रहती है, लेकिन वह क्या होती है, सूखी मिट्टी में नहीं परिवर्तित हो सकती। तो यहाँ पर से दो एग्जाम्पल किसके हो गए हमारे पास, सुगठ्य वस्तुओं के, ठीक है। तो यहाँ पर से हम जो है ब्रैकेट कॉमा लगाते हैं, इन्वर्टेड कॉमा, और इसमें हम लिख लेते हैं किसकी डेफिनेशन, सुघट्य वस्तुओं की, ठीक है। सुघट्य वस्तुएं क्या हो जाती हैं, जो वस्तुएं विरूपक बल के लगाए जाने के बाद लगाए जाने के बाद हटाने पर भी हटाने पर भी अपनी प्रारंभिक प्रावस्था को प्राप्त प्रारंभिक प्रावस्था को प्राप्त नहीं कर सकती प्राप्त नहीं कर सकती सुघट्य वस्तुएं कहलाती हैं, ठीक है। सुघट्य वस्तुएं कहलाती हैं। ये हमारे पास किसकी डेफिनेशन हो गई, सुघट्य वस्तुओं की, इन्वर्टेड कॉमा बंद। अब हम लिख लेते हैं इसके एग्जाम्पल। एग्जाम्पल मैंने आपको करवाई दिए, क्या हो जाएंगे इसके एग्जाम्पल, गीली मिट्टी, और यहाँ पर से क्या हो जाएगा, मोम। ये हमारे पास इसके एग्जाम्पल भी हो गए और हमने इसकी क्या लिख ली, डेफिनेशन लिख ली, ठीक है। अब देखिए दूसरा हमारे पास टॉपिक क्या आता है, प्रत्यास्थता, ठीक है, इलास्टिसिटी, ठीक है, प्रत्यास्थता। तो हम इस टॉपिक को देखते हैं कि प्रत्यास्थता जो है हमारे पास किसे कहते हैं। तो अगला टॉपिक हमारे पास क्या है, प्रत्यास्थता, ठीक है। तो प्रत्यास्थता यानी इलास्टिसिटी, ठीक है, इलास्टिसिटी किसे कहते हैं, तो हम ये देखते हैं। सबसे पहले बात आती है प्रत्यास्थता किसे कहेंगे। मान लेते हैं हमारे पास क्या है, अब हम मान लेते हैं उदाहरण स्प्रिंग का ही मान लेते हैं। हमने ये स्प्रिंग ली, ठीक है, हमने क्या करा, इसके दोनों तरीके से क्या लगाया, यानी दोनों साइड से हमने लगाया इसमें बल, ठीक है, दोनों साइड से हमने इसमें अगर बल लगाया तो देखिए एक बल तो इसको खींचने में काम आया, ठीक है। जैसे हमने सबसे पहली वाली स्थिति में जब हमने ऊपर देखा था क्या विरूपक बल, हमने उसमें क्या करा था, ऊपर हम उसको खींच रहे थे तो उसकी स्थिति आकार में परिवर्तन हो रहा था। ठीक वही चीज़ यहाँ पर है, जब हमने इस स्प्रिंग के दोनों ओर से क्या लगाया बल, तो एक बल तो इसको ऊपर की तरफ कार्य करता है और एक बल इसको क्या करता है, प्रारंभिक स्थिति में लाने का प्रयास करता है, नहीं प्रथम बल फर्स्ट फोर्स जिसे हम कहेंगे, और यहाँ पर से सेकंड फोर्स हम किसे कहेंगे, जो कि इसको जो है उसकी प्रारंभिक स्थिति में लाने का क्या करेगा प्रयास। ये यहाँ पर से सेकंड वाला है और ये हमारे पास कौन सा वाला है, फर्स्ट फोर्स है, ठीक है। तो अब देखिए जब हमने क्या करा, हमने इसको यहाँ से हमने क्या करा, खींचना स्टार्ट करा ऊपर की तरफ, और यहाँ से भी हमने इसको क्या करा, खींचना स्टार्ट करा। हम इसको खींच तो रहे हैं लेकिन वह अपनी प्रारंभिक स्थिति में, यानी जिस तरीके का वो पहले था, मान लेते हैं वो इस तरीके का कुछ था, ठीक है, तो इस स्थिति में वापस से आने का प्रयास कर रहा है। हमने इसको कस के ऊपर से और नीचे से खींचा हुआ है, लेकिन वह क्या कर रहा है, अपनी प्रारंभिक स्थिति में आने का प्रयास कर रहा है। कौन? स्प्रिंग। तो हमने विरूपक बल जो है हटा लिया, हमने क्या करा, विरूपक बल हटा लिया, तो लेकिन वो क्या करता है, अपनी स्थिति में परिवर्तन का विरोध करेगा, यानी वो क्या करेगा, अपनी प्रारंभिक स्थिति में आने का प्रयास करेगा और जितना हमने उसको खींचा है ना, उस उस आकार का क्या करेगा, विरोध करेगा और अपनी प्रारंभिक स्थिति में आने का क्या करेगा, प्रयास करेगा। यही हमारे पास से कहलाती है प्रत्यास्थता। दोबारा समझते हैं, मान लेते हैं हमारे पास क्या था, एग्जाम्पल लिख लेते हैं हम इसको, एग्जाम्पल ले लेते हैं कि ये स्प्रिंग था। सबसे पहले बात आती है, ये एक स्प्रिंग था फर्स्ट में, हमने क्या करा, इस स्प्रिंग को लिया और दोनों साइड से इसमें क्या करा, बल लगाना स्टार्ट करा, यानी ऊपर से भी और नीचे से भी हमने इसको खींचना प्रारंभ करा। ओके, तो देखिए एक बल तो ऊपर और नीचे की तरफ कार्य करेगा क्योंकि हम इसको दोनों साइड से जो है कस के खींच रहे हैं, ठीक है, और दूसरा बल कहाँ को कार्य करेगा, इसको इसकी प्रारंभिक स्थिति में लाने का। जब भी हम कोई वस्तु खींचते हैं, मान लेते हैं अगर आपके पास रबड़ ही होती है, अगर आप कभी ट्राई करें, अगर हम आप उस रबड़ को खींचेंगे ना टाइट से, अगर वो ढीली वाली रबड़ होती है जो मिठाई वगैरह के डब्बे में आती है वो तो टूट जाती है, लेकिन जो रबड़ होती है तो उसमें हमारे पास क्या हो जाता है, वो आप जो है अपनी प्रारंभिक स्थिति में आने का प्रयास करती है। आप उसको खींचेंगे, अपने बालों से उतार के रखेंगे ना, तो वो प्रारंभिक अपनी स्थिति में आने का प्रयास जरूर करेगी। ट्राई करके आप देख सकते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पर से है, हमने इसमें दोनों साइड से बल लगाए, एकदम टाइट स्प्रिंग है, दोनों साइड से बल लगाए तो ये अपनी प्रारंभिक स्थिति में आने का प्रयास करेगी। और जो हमने इसको खींचा है, यानी जिस बल से हम इसको खींच रहे हैं, तो यह अपनी दूसरी वाली स्थिति, यानी जो सेकंड स्थिति, फर्स्ट स्थिति तो स्थिति तो ये थी जिसमें वो एकदम शांत बैठी थी, यानी जो उसकी स्थिति है प्रारंभिक ये है, बल लगाने पर खींचा तो वो अपनी जो इतनी बड़ी हमने स्प्रिंग कर दी तो उस स्थिति में जाने का जो है विरोध करेगी और अपनी प्रारंभिक स्थिति में आने का जो है प्रयास करेगी। वही हमारे पास क्या कहलाती है, प्रत्यास्थता कहलाती है, ठीक है। तो हम इसकी डेफिनेशन लिख लेते हैं कि प्रत्यास्थता आखिर होती क्या है, ठीक है। तो देखिए, वह वस्तु या फिर किसी वस्तु का वह गुण जिसमें विरूपक बल के द्वारा उत्पन्न आकार अथवा रूप में परिवर्तन का विरोध करती है तथा विरूपक बल के हटा लिए जाने पर भी अपनी पूर्ण प्रावस्था को यानी पूर्व प्रावस्था को प्राप्त करने का प्रयास करती है, प्रत्यास्थता कहलाती है। मैंने आपको समझा दिया, स्प्रिंग थी प्रारंभिक अवस्था में, उसकी अवस्था ये थी, हमने दोनों साइड से बल लगाया तो एक बल ऊपर की तरफ कार्य करेगा, एक उसको प्रारंभिक स्थिति में लाने का प्रयास करेगा। जो हमारे पास जो ऊपर की तरफ खींच रहे हैं तो वो बल तो हमारे पास फर्स्ट फोर्स है, सेकेंड फोर्स कौन सा है जो हमारे पास उसको प्रारंभिक स्थिति में लाने का प्रयास कर रहा है। तो यानी वह अपनी जो द्वितीय स्थिति है, यानी जिस तरीके से हमको खींच के बड़ा कर रहे हैं तो उस स्थिति में जाने का विरोध करेगी और प्रारंभिक स्थिति में आने का प्रयास करेगी, वही हमारे पास चीज़ें कहलाती है प्रत्यास्थता कहलाती है। ठीक है, तो देखिए नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास क्या हो जाएगा, प्रतिबल, जिसे हम किस कहते हैं स्ट्रेस। ठीक है, तो प्रतिबल यानी स्ट्रेस किसे कहते हैं हम उसको समझते हैं। तो सबसे पहले हम डाल लेते हैं हेडिंग क्या, प्रतिबल। प्रतिबल जिसे हम क्या कहलाते हैं, स्ट्रेस कहते हैं। तो प्रतिबल यानी स्ट्रेस होता क्या है, साम्यावस्था या फिर हम उसे कहते हैं विरामावस्था में किसी वस्तु के अनुप्रस्थ काट के एकांक क्षेत्रफल पर कार्य करने वाला प्रत्यानयन बल ही क्या कहलाता है, प्रतिबल कहलाता है। ठीक है, मान लेते हैं किसी वस्तु के अनुप्रस्थ काट के एकांक क्षेत्रफल, ठीक है, उस पर जो बल जो है कार्य करता है, क्षेत्रफल कार्य करने वाला प्रत्यानयन बल, प्रत्यानयन बल कहाँ पे कार्य करेगा, किसी वस्तु के अनुप्रस्थ काट के एकांक क्षेत्रफल पर। क्षेत्रफल हमें पता है किस चीज़ का समान वृत्त का क्षेत्रफल है, तो ये सब हो गया, उसका अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ये वाला हिस्सा हो जाता है। ठीक है, तो वहाँ पर जो हमारे पास क्या कार्य करता है, प्रत्यानयन बल, तो वही हमारे पास क्या कहलाता है, प्रतिबल कहलाता है। तो हम इसकी डेफिनेशन लिख लेते हैं कि प्रतिबल किसे कहते हैं। तो देखिए, साम्यावस्था या फिर विरामावस्था में वस्तु की अनुप्रस्थ काट के एकांक क्षेत्रफल पर कार्य करने वाला प्रत्यानयन बल को क्या कहला कहते हैं, हम प्रतिबल कहते हैं। मैंने आपको समझा दिया, अनुप्रस्थ काट के एकांक क्षेत्रफल पर जो क्या कार्य करता है, प्रत्यानयन बल, जो अनुप्रस्थ काट पर कार्य करेगा उसे हम कहते हैं प्रत्यानयन बल। तो यहाँ पर से हमने बल को किससे दिखा दिया, एफ से दिखा दिया। ठीक है, तो यहाँ पर से अगर हम प्रतिबल बराबर निकालें तो क्या हो जाता है, एफ अपॉन ए। ये जहाँ पर से एफ क्या हो जाता है, प्रत्यानयन बल, और ए क्या हो जाता है, क्षेत्रफल, यानी एकांक क्या कहला कहता कहा उसने, अनुप्रस्थ काट के एकांक क्षेत्रफल पर, यानी क्या करने वाला, क्या करने वाला, कार्य करने वाला बल क्या कहलाता है हमारे पास, प्रत्यानयन, कार्य करने वाला प्रत्यानयन बल क्या कहलाता है हमारे पास, प्रतिबल कहलाता है। तो प्रतिबल बराबर क्या हो जाएगा, एफ अपॉन ए। इसका मात्रक कैसे निकलेगा, देखिए बल का मात्रक न्यूटन, क्षेत्रफल का क्या हो जाता है, मीटर स्क्वायर, तो मीटर स्क्वायर ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। ठीक है, विमा कैसे निकालेंगे, बल की विमा क्या हो जाती है, M L T minus two, और यहाँ पर से हमारे पास क्षेत्रफल की विमा हो जाएगी एल स्क्वायर, एल स्क्वायर ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस का टू, माइनस के टू में से प्लस, प्लस का एक माइनस होगा, कितना मिल जाएगा, M L minus one T minus two. ठीक है, तो ये, ये था आज का टॉपिक जिसमें हमने चार टॉपिक जो अपने कवर करे, क्या क्या, विरूपक बल, पूर्ण प्रत्यास्थ अथवा सुगठित वस्तुएं और प्रत्यास्थता तथा प्रतिबल। ठीक है, तो गाइस video अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करना, काफ़ी मेहनत लगती है video बनाने में। शेयर एंड subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलना। और अगली video में आपसे मिलते हैं जिसमें इससे आगे के टॉपिक को हम कवर करेंगे जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है, विकृति, हुक के नियम और न्यूमेरिकल भी करेंगे। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगली video में, तब तक के लिए take care and bye bye.